नमस्कार आप देख रहे हैं पदमेश 24-7 कृष्णा सेंडे के साथ बुलेटिन के सुर्वात करते हैं हैडलाइन से कुतुर्णा गाउ में टेक्टर की चपेट में आने से छात्रा की मौत पर उपजा विवाद छावनी में बदला गाउ साड़ी छे घंडे बाद घटनास तल से उठाए गया शौब नगरपाली का अद्देक्च उपाद्देक्च निर्वातन से पहले ब्रह्मन पर गये भाजपा के 15 पारशत ब्रह्मन पर ही होगी राय सुमारी तै होंगे अद्देक्च उपाद्देक्च जिला पंचायत के नव निर्वाचित अद्धेक्ष उपाद्धेक्ष का जगा जगव हुआ स्वागत निकाली गई भवेरेली आधार से जूड़ेगा उटर आईडी आधार डाटा संग्रण का सुरू हुआ भियाद जिले फर में तीसरे सावन सुम्मार के उससर पर निकाली गई कावणी आत्रा भोली नात का क्या गया जलाविशिक पदमेश 24-7 की खबर का हुआ सर जिम्मेदार अधिकार्यों निली बालाखाट सिवनी मार्ग की सुद सुरू हुआ मेंटेनेंस बालाखाट नगर के समीप वारा सिवनी रोड रेलवे क्रॉसिंग के पास मोटर साइकल को सामने से आ रही सिफ डिजायर कार ने टक कर मार दी 31 जुलाई के रातरी करीब 9 बजे हुई इस दुरघटना में मोटर साइकल में सवार दो वेक्ती घायल हो गए घायल दोनों वेक्ती मनोज अडमे उम्र 34 वर्स ग्राम काईदी थाना वारा सिवनी और यासिन साह उम्र 45 वर्स ग्राम चांगोटोला हल ग्राम गर्रा थाना वारा सिवनी निवासी है जिने जिला अस्पताल बालाखाट में भरती किया गया है कोतवाली पुलिस ने स्विफ्ट डिजायर कार के चालक के विरुद अपराद दर्श कर विवेचना शुरू की है जैस्तम चौक के पास यासिन ने मनोज अडमे को रोक कर ग्राम गर्रा तक चलने के लिए लिफ्ट मांगा मनोज अडमे यासिन को अपनी मोटर साइकल में बिठा कर दोनों जा रहे थे वारासिनी रोड पर वन परिछेतर कार्याले रेलवे क्रॉसिंग के पास वारासिनी की ओर से आ रही तेजरतार कार ने मोटर साइकल को टक कर मार दिया स्विफ्ट डिजायर कार की ठोकर से मोटर साइकल में सवार मनोज अडमे और यासिन दोनों मोटर साइकल सहीद गिरने से घायल हो गए कोतवाली पुलिस ने मनोज अडमे की रिपोर्ट पर स्विफ्ट डिजायर कार CG04 MQ 79-71 के चालक सुनिल यादव ग्राम अजगरा निवासी के विरुद धारा 299-337 भारतिदन विधान 114 मोटर वहिकल एक्ट के तहत अपराद दर्श कर विवेचना शुरू की है मांजी मच्वा समाज के लोगों के द्वारा अपने समाज के व्यक्ति को नगरपाली का बालाखाट में वाटमर 21 से निर्दली प्रत्याश शुक्र में पार्श चुनकर आये मानग बरवे को नगरपाली का बालाखाट में उपाद ध्रक्ष पत पर बिठाने के लिए उनके द्वारा अपनी प्रयास किया जा रहा है कौरी संकर विसिन से मुलाकात करने के दौरान मानजी मच्वा समाज संगटन बालाखाट के अद्धिक्ष गरधारी मसराम ने वताए कि मानक बर्वे वाड़ नमबर 21 से निर्दाली प्रतेश्ची करूप में पासत पत पर निर्वाचित हुए मानजी मच्वा समाज संगटन के लोगों का प्रयास है कि मानक बर्वे को उपादिक्ष पत दिला जाए जितना संभव हो सके संभानिय पत दिया जाए पालागाट विदाय गरुशंकर बिसी ने बताए कि अभी मानजी मच्वा समाज के लोगों के द्वारा मुलाकात की गई है इससे पहले अन्य समाजों के लोग पी उनसे मुलाकात कर अपनी बात को रख चुके हैं अपनी बात दे रखने का सबको अधिकार है संगटन इस प अपनी बात दे रखने का सबको अधिकार है भरवेली थाना चेतर के अंतरगत आने वाले ग्राम माने गाउं में एक व्यक्ती ने चाचा भतीजे को लोहे की राट से मार पिट कर घायल कर दिया दोनो घायल सूरज कावरे उम्र 45 वर्स और उसके भतीजे संगय पाचे उम्र 26 वर्स दोनो ग्राम माने गाउं भरवेली निवासी को जिला अस्पताल बाला घाट में भरती किया गया है 31 जुलाई की साम करीब 7.5 बजे जब संगय अपने घर में ही था उसी समय घर के बाजू में उसके चाचा सूरज कावरे और सोनू पाचे के बीच जगड़ा हो रहा था जगड़ा सुनकर संजय पाचे बीच बचाव करने गया तब सोनू पाचे ने सूरज कावरे और संजय पाचे को लोही की राट से उनके सर पर मार कर घायल कर दिया महले वालों ने बीच बचाव किया है उसके बाद दोनों चाचा भतीजे अपना इलाज करवानी के लिए जिला अस्पताल पहुंचे जिला पंचायत के अद्यक्ष पाद पर समराच सरस्वार और उपाद दिक्ष पाद पर राजा लिलारे के निर्वाचित होते ही कॉंग्रेस के पदादी कारी कारे करताओं और समर्थोकों में भारी हर्श व्याप्त हो गया जिसके चलते समर्थों को के दबारा छेत्र में दोनों ही पदादीकारियों का जम कर स्वागत क्या जा रहा है नगर मुख्यलाई से 16 किलमेटर की दूरी परिस्तित ग्राम समनापूर में समर्थों के दबारा एक कारेक्रम का आयजन किया गिया जिसमें जिलापंचायत के अद्धिक समराठ सरस्वार और उपाद्धिक्ष राजाली लारे को फलो से तौल कर जीत का ज्याशन मनाए गया इस दोरान गाउं में भव्य जूलस भी निकाला गया इस प्रकार ग्राम आमगाओ, धापेवाडा, बड़ी कुमारी, छोटी कुमारी, खैरी वो भटेरा में भी कारेक्रम आज जित कर छेत्र वासी जनता के दबारा दोरों ही पदादिकार्यों का सम्मान किया गया जिला पंचाता देक्षपत पर निर्वाचित हुए सम्मराठी सरस्वार ने कारेक्रम को सम्मोधित करते हुए कहा कि राजा लिल्लारे जो इस छेत्र से जीते हैं, यहां आप लोगों की जीत है में साथ दिया, फुरी तबीक की जात दिया, और मैं आप राजा तुमराठी और राजा तो रोगों के लिए कहा कभी भी राजा भाई मुद्ध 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 और किसी भी तांप के लिए बेजिज़ग कभी भी आनके आपको किसी का तारा लेती ज़र्वत नहीं है अभी कुछ देर पहले यह मुझे बोला गया अब तो हम अध्यक कर उपाद्यक दोनों साथ में आपके साथ में और राजावाईकप का सित्य जो है वो बहुत आगे रहेगा इसका मैं आपको बचन देता हूँ जिला पंचात उपाद्यक राजा लिलारे ने सम्मोधित करते हूए कहा कि मेरा धेई ही है कि छेत्र का विकास करना था और मैं विकास करूंगा है जन्ता ने शुनाओ मैं आशिर्वाद दिया उसी के बल पर उपाद्यक्षपत पर काविज हुआ इतना शुर्वाद दिया मैं आपको इस्वाद देलाना चाहता हूँ कि पूरी जिन्दगी भर भी आपका काम करूगा तो राजा लिलारे आपका काजरे चुका फाएगा और आपको याद होगा कि इलेक्ष्ण के पहले भी मैं क्योंटा था कि यह जितने दिखरे हैं यह सिप 8 जुलाही तक दिखरे रहा लिलारे पहले भी दिखरा था और जब तक जिन्दा है तब भी दिखेगा क्यूंकि मेरा लग सिर्फ मेरे चेत्र का विकास करना था उसके अलावा राजय अलारे का कोई लगसी तो बाट की तो आया तो जुबार हो जाना चीज़ कोड़ा बहुत बहुत बालाखर जिले के अलग-अलग छेत्रों में तीन महिलाओं ने मानसिक तनाव में आकर जहरी लिवस्तु का सिवन कर लिया तीनों मेला जिसमें कवीता तांडे कर 34 वश ग्राम सुनार का कोड़ी थाना लांजी भागे शेरी भगत 28 वश ग्राम पौनिया थाना तिरोडी और लश्मी भाई स्रिनाथ 35 वश ग्राम गोदरी थाना हट्टा निवासी को जिला अस्पताल में भर्ती किया गया है एक अगस्द के दोपर में कवीता ने मानसिक्त तनाव में आकर घर में रखी चुह हमार दवाई का स्यवन कर लिया तीरोडी थाना चेतर कें अंतरगत आने वाले ग्राम पौनिया निवासी भागे श्री भगत ने एक अगस्त को सुबब मांसीख तनःओं में आकर केद में जानने वाली किडणासक ताइमेट का सिवन कर लिया, जो घर में उल्टी कर रहे थी, जिससे उल्टी करते में पड़सके लोगों ने देखा, पुछने पर उसने किड्णासक दबाई का सिवन करनी बताई, तब पड़सको लोगों ने जिलास्पताल बाला खाटे फर किया गया हट्टा थाना छेत्र के अंतरगत आने वाले गोदरी निवासी लच्मी भाई एक अगस्त को सुबब पाच बजे परिजनों से कहा सुजी हो जाने को लेकर मानशिक तरणाओं में लच्मी भाई ने घर में रखी किटनासक का सेवन कर किटनासक दवाई का सेवन करने के बाद जब लच्मी भाई उल्की का रही थी तब उजे परिवार वालों ने पूछा तब उसने बताया कि उसने किटनासक दवाई का सेवन कर लिया है जिसके बाद उसे जुलास्पताला कर भरती किया गया है बिरसा थाना छेटर के अंतरगत आने वाली जमूनिया नदी में वन इभाग के एक दैनिक वेतन भोगी करमश्वारी की बहने से मौत हो गई बिरसा फुलिस ने इस करमश्वारी के लास पोश्ट मालम करबा कर शव उनके परेजिनों को सोब दिया है और मर्ग कायम कर जान सुरू की है प्राप्त जानकारी कनुसार हरिषचंद धुरूवे वनी भाग में दैनिक वेतन भोगी कर्मशारी के पत पर पदस था तीज जुलाई को हरिषचंद धुरूवे जमूनिया नदी पार करके ग्राम जोलर के जंगल में डूटी करने गया था जंगल में अपनी जूटी करने के बाद शाम पाज बजे हरिशंद धुर्वे जंगल से अपने घर लोट रहा था उसी समय बारिश हुई थी बताएगा कि जब हरिशंद धुर्वे जमुनिया नदी पार कर रहा था उसी समय नदी में बारिश का पानी बढ़ने से हरिशंद ध पाई गई गई जिसके चलते महां समीप में निवासरत लोगों की तबारा च्छतीग्रस विद्दूद पोल को अटा कर लोहे का विद्दूद पोल लगाए जाने की मांग प्रसासन से की जारी है बटे रचोकी में रेलवे लाइन के किनारे निवासरत अलोगनेवारे ने बताया कि एक विद्धूत पोल उसके मकान के सामने गड़ा हुआ है जिससे बंद्रो का आना जना लगा रहता है महां विद्धूत पोल नीचे से छतिग्रस हो गया है जिसके गिन्ने का डर बना हुआ है विद्धूत पोल जब लग रहा था उस समय ठेकेदार को कहा गया था कि लोहे का पुल लगा जाए लेकिन हमारे बात तो कौन सुना कर दिया गया मुझार पोल जब लग रहे थे, विद्धूत पोल के समय ठेकेर समय ठेकेदार को ना में भी रहता ही का रहा था कि यहां पी उसका पोल डाल दीजी अगरके लोहे का, ठेकदार ने भूले यहां तो इठ चल जाएगा वारा सुलित खाना के अंतर गराम वारा के बारा टोला निवासी 28 वश्चे श्रवन वरकड़े ने आम के पेड में फासी लगाकर जीवालीला समापकली इसमें बताय जा रहा है कि उक्त युवक वीबाह के साथ वश बिज्जाने पर भी बच्चे नहीं होने से मानसिक रूप से परिशान रहता था प्राप्त जानकर के नुसार बारा टुला वाड नमर 14 निवासी 28 वश श्रवन वरकड़े रवीवार के दिन सुबध घर में सभी के साथ भोजन कर इसके बाद उसके मातापीता खेती कारे के लिए चले गया थे और श्रवन घर में कहीं चला गया था देर शाम श्रवन के मातापीता घर आया तो देखा कि श्रवन घर में नहीं आ है जो देर रात तक घर नहीं पहुँचा जिसके बाद आस पर उसमें उसकी पता साजी की गई परंत उसका कहीं भी पता नहीं चल पाया जिसका शो सोमवार की सुबध ग्रामिनों के द्वारा बारा टूरा की श्यू मंदर के पास इतीत खंडर में आम के पेड़ से लटका हुआ देखा गया जिस पर पुलिस ने आवश्यक करवाई कर मामले में मर्ग काईम करश्यों का पोश्मारम करश्य परिजनों को सौप दिया है भारत निर्वाचन आयकेद बारा मद्दाता रजिस्ट्री करण अधिनियम उनिस साथ किनियम 26 भी में संसुदन कर मद्दाताओं के आधार नंबर का मद्दाताओं से स्वैक्षिक आधार पर लिए जाने का प्रावस्वन किया गया है आधार डाटा संग्रण का कार्य एक अगस्ट 2022 से प्रारम कर दिया गया है इसे कड़ी में एक अगस्ट को कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकार ये डॉक्टर ग्रीश कौन मिस्ट्रा के अधिक समय राजनेतिक दलों के प्रतिनीदियों वह मिडिया प्रतिनीदियों की बैठाक आयो जितकर उन्हें इस्तंबंद में जान करी दी गई बैठाक में मद्दाता सूची पुन रिक्षर के बारे में बताए गया बैठाक में बताए गया कि प्रतिक व्यक्ति जिनका नाम निर्वाचन नामाउली में दर्ज है मैं अपना आधार नंबर सम्मिलित करने के लिए आवेदन प्रारूप 6 ख में प्रस्तुत करेंगे मद्दाताओं का आधा नंबर डाटा संग्रण का कारिया सुनिशित करने के लिए कि लिए जा रहा है कि मद्दाताओं का नाम एक से अधिक स्थानों पर न जुड़ा हो आधा नंबर के संग्रण के लिए प्रारूप 6 ख भावतिक रूप से बियलो एरेयो या कोई अधिकरत व्यक्ति के माद्यम से तथा ऑनलाइन पद्दती जैसे एरेयो नेट गरूडग एप एनसे वीपी पोर्टल या ओटर हेल्प लाइन एप के माद्यम से किया जा सकते है जिन मदातों के द्वारा आधा नंबर किसी कारण से नहीं दिया जा सकेगा उनके लिए 11 वैकल्पिक दस्तावेजों में से किसी एक दस्तावेज की जानकारी प्रसुत करने के लिए व्यवस्ता की गई है किसी भी मदादा का नाम आधा नममर पर नहीं देने के स्थिति में मदादा सूची से विलोपित नहीं किया जाएगा मदादा टोल फिर नममर उनिस्सो पच्छाज पर भी मदाद के लिए संपर्क कर सकते पॉर्टल जैसे मैंने कहा कि पॉर्टल जो हमें बताता एरर्स वो तो हम रेक्टिफाई कर रहे हैं अब हमारे पास कोई एक सी मेकनिजम नहीं कि राम नाल का नाम जो फलागी पंचायत में भी है और यहां भी है इसको टैली करने का जब तक हमारे पास आउनलाइन कोई मेकनि आधार सीडिंग उसको ले करके अच्छा विकल्प है जिसके दिशा में आयोग आगे बढ़ रहा है तो निश्यत्तोर पे आधार एक बाग जैसे मेरा यादार आज लिंक हुआ तो मेरा और कहीं नाम जुड़ा होगा तो निश्यत्तोर को रिफलिक्ट करेगा तो उसकी दि यह लोज करेंगे वो कुद कर सकते हैं तीन पोटल जहां जो आप्शन्स नहीं थे मैंने पहले पूछा जो कल तक हमको नहीं दिखते थे चुकि एक अगर से कारिकर में स्टार्ट हुआ इनों पोटल आप खुद यूज कर सकते हैं और खुद इंट्री कर सकते हैं तो बाच आज निर्वाचन आयोक के द्वारा दो दिन पहले ही नगरपाली का अध्यक्ष निर्वाचन की तारिक तै करने के बाद से बालगाट नगरपाली का के भीतर अध्यक्ष उपाध्यक्ष निर्वाचन को लेकर सरगर्मिया तेज हो चुकी है इन सब बातों को देखते विए भारती जन्ता पार्टी द्वारा अपने निर्वाचित पारसदों को भोपाल, उज्जयन, इंदौर, मांडू के लिए सोमवर को दोपार लगभग देड़ बजे रवाना हो गए है हलाकि इस दवरान भारती जन्ता पार्टी के सभी 18 निर्वाचित पारसद टूर पर नहीं जा पाए अंतिम समय में बस में 15 पारसद ही सवार होकर रवाना हुए है जानकारी लेने पर पता चला कि वाड़ नमबर 33 के पारसद योगेज बिसेन एक दिन पहले ही उज्जयन रवाना हो चुके है आपको बताएं कि वाड़ नमबर 20 के पारसद वीना वर्मा स्वास्त संबंधित कारणों की वज़ा से और वाड़ नमबर 15 के पारसद समीर जैसवाल पारिवारिक कारणों की वज़ा से टूर पर नहीं गए इससे पहले सोमवार की सुबह अचानक यह ख़वर सामने आई कि भारती जनता पार्टी द्वारा अपने सभी पारसदों को धार्मिक इस्थलों के दर्सन के लिए ले जाया जा रहा है यह चर्चा तेजी के साथ फैल गई और इसकी चर्चा व्याप्त हो गई आपको बताएं कि भारती जनता पार्टी समर्थित नगर पाली का बाला घाट में जितने भी निर्वाचित पारसद हैं उन सभी पारसदों को मौसम हरिन खेड़े के नेतवत में उनके साथ धार्मिक इस्थलों के दर्सन एवं मुक्यमंत्री सिवरासी चवहान का आसिरवात प्राप्त करने ले जाया गया है पारसदों का यह दल सुमवार को दो पहर करीब देड़ बजे जिला भाजपा कारियाले से रवाना हुआ विधायक एवं पिछ़़ावर कल्यान आयोक के अध्याज गौरी संकर भिसेन ने बताया कि पारसद दल में हमारे 18 पारसद हैं भाजपा के नगरपाली का बालगाट चुनाओं में उन्होंने एवं उनके समर्थकों ने बहुत अधिक महनत की जिसमें वो कहीं न कहीं ठकान महसूस कर रहे हैं एक तौर से नए वातावरण में ये प्रकरती का आनंद उठाएं इसलिए वे लोग धार्मिक इस्थल का दर्सन करने गए हैं ओम कारेश्वर महाकाल मांडू के दर्सन करेंगे तथा उन्होंने मुख्यमंतरी का आशिरवाद लेने का कारेकरम भी बनाया है मौसम हरिन खेड़े के नेत्वत में उनके साथ सभी पारसद गए हैं जो साथ तारिक को होने वाले मद्दान के पूरो बालगाट आ जाएंगे पूरे पारसद बोड़ गवाने में पारसद गवाने में पारसद गवाने को हैं जकतिकर आनद उछा है इसलिए हुक्त मैंए धार्मिक स्तिर्वारजी दर्सरब गया है। उनकों प्रकण काने अचार किंप सब्सक्राइएं, महांकर जरी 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 गया है। उनकों प्रकण करें विए खुर्द हैं..उनके बाहतितन के साथंहें। स्री विसेन ने कहा कि नगरपाली का अध्यक्षपद के लिए अभी किसी के नाम का चिंतन नहीं किया गया है सौसर चिंदवाडा से परिवेक्षक संतोस जैन आएंगे और निर्वाचित पारसदों से मुलाकात कर उनके विचार जानेंगे पिर वे अपना अभीमत संगठन के सामने रखेंगे तूर पर रवाना होने से पहले वाड नंबर 14 की पारसद वन्ना बारमाटे ने पदमेश 24-7 से चर्चा के दारान बताया कि वे तीसरी बार पारसद के रूप में निर्वाचित होकर नगरपाली का पहुंची है वे एक बार अलप समय के लिए नगरपाली का अध्यक्ष का कारेकाल भी समाल चुकी है इसके साथ ही भारती जनता पार्टी में अलग-अलग वरिष्ट पदों पर कारे करने का अच्छा अनुभव है अनुभव के आधार पर पार्टी के द्वारा उन्हें ही अध्यक्ष निर्वाचित किया जाना चाहिए या उनकी मांग है और इसके लिए वे दावेदारी भी करेंगी पर दिला मोची की दिलकोशा देख्षी हूँ लगर की पादेच रेटीजिव लगरपाली का सवर्क भी रेटीजिव और इसके बादी में लगरपाली का अधिक स्टेरा जुकर मेना कारे काल रहा है ये बताई की दूल हमारा है है और मैं पारटी में देख्षा फालता वाली के पार्मठव और बातो और पर दढ़र करेगी और ध्वान देगी, इसलिए मैं संगर्टन की ओपर भड़ी वरुषा करती हूँ, तो इस रिनार्टी को देखते हुए कैसरा करें। शंगर्टन से क्या चर्था हुए इस मामले को लेकर है। संगर्टन मैं सब बातें चीज़ें चल रही हैं तो फाइनल किसी कनाव नहीं आया है। अमेशनली वी प्रबल दावजारी रख जागी रख जीए जो खागाने महिला सी है, कसामाने महिला और अरचित महिला की आरचित है। अरचित है। इसलिए मैं इचाती हुए कि मैं इचलाओ।